दोस्तों आपका हमारे इस चैनल में बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो क्वेरी कर रहे थे और डाउट्स उनका था कि सर बताइए कि English में या फिर Hindi में वो जो है वो Tier 2 का एग्ज़ाम दे ताकि मैक्सिमम मार्क्स जो है वो स्कोर किया जाए। तो इस वीडियो इसके रिलेटेड जो है वो मैं स्पेशली उन कैंडिडेट्स के लिए वीडियो लाया हूँ जो जिनके मन में ये डाउट था कि English में लिखना चाहिए या फिर Hindi में। तो मैं लिखने के लिए थोड़ा सा एक एडोब एक्रोबैट में ये जो नोटिस आई थी आपकी उसी को खोल लेता हूँ। इसका जो वीडियो से इस नोटिस का कोई ऐसा लेना देना नहीं है। ओके, तो देखिए मैं जस्ट यहाँ लिखने के लिए यहाँ पे लिख लिया हूँ कि देखिए आपका जो मार्क्स है ये आपके मीडियम पे डिपेंड बहुत ज़्यादा नहीं करता है। ओके, मीडियम आपका English हो सकता है, ओके, या तो आप English में लिखें या फिर Hindi में लिखें, तो आप इसमें से दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। लेकिन कुछ रीजन्स की अगर मैं बात करूँ, ओके, कुछ रीजन्स की बात करूँ जैसे सी आर रीजन में और एन आर रीजन में, तो इन दोनों रीजन्स के कैंडिडेट्स से मुझे मीन्स जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स रह चुके हैं उनसे मुझे फीडबैक लेने पे ये पता चला कि अगर आप सी आर रीजन में सेम एफर्ट अगर आप English पे लगाते हो या फिर Hindi पे लगाते हो, ओके, सेम एफर्ट जो है वो आप English में लगाओ या फिर Hindi में लगाओ, तो इसमें आपको Hindi में ज़्यादा मार्क्स उठ-, उठने की चांसेस रहती हैं। ये सी आर रीजन की कहानी हो गई। ओके, वहीं अगर मैं बात करूँ एन आर रीजन की, तो एन आर रीजन में अगर आप Hindi में सेम एफर्ट लगाते हो और English में जो है वो अगर आप सेम एफर्ट लगाते हो तो इसमें आपको English में जो ज़्यादा मार्क्स उठने की प्रायोरिटी रहती है। देखिए यहाँ पे मैं लैंग्वेज को लेकर कोई यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ कि आपको यही लैंग्वेज में लिखनी चाहिए, लेकिन ऐसा अमूमन देखा गया है कि सी आर रीजन यानी कि सेंट्रल रीजन में अगर आप Hindi में लिखते हो तो वहाँ पे आपको अच्छी मार्क्स स्कोर करने की ज़्यादा चांसेस रहती हैं। और अगर आप एन आर रीजन की बात करो तो एन आर रीजन में अगर आप English में लिखते हो तो वहाँ पे आपको English रीजन, English में ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। ऐसा क्यों होता है, इसका कारण हंड्रेड परसेंट कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन यहाँ कुछ ऐसे भी और भी अदर फैक्टर्स हैं जो कि डिपेंड करते हैं कि आपके जो मार्क्स हैं वो क्या होंगे। तो सबसे पहले जो होता है वो आप लोग का आइडिया, ओके, आप कैसे आइडियाज़ को अपने प्रेजेंट करते हो इस पे सारा कुछ बात निर्भर करता है। और सेकंड कि जो इन्विजिलेटर हैं, ओके, जो इन्विजिलेटर हैं उनके अकॉर्डिंगली अगर आपने लिखा है तो शायद वो अगर आपकी बातों से ज़्यादा सहमत हो जाते हैं तो वो ज़रूर आपको मार्क्स बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन एक अच्छे मार्क्स आप उनसे उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन अगर आप उनके अकॉर्डिंगली बात नहीं लिखे हो या फिर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके मार्क्स जो है वो घटेंगे। तो आपको मीडियम को लेकर कोई ऐसा चिंता नहीं करनी है। आप जिस भी मीडियम से तैयारी करते आ रहे हो, आइदर आप English से कर रहे हो या फिर Hindi से कर रहे हो, आप उसी के साथ जाएँ। अगर आपने अभी तक English को तैया-, तैयारी की है तो प्लीज़ English में ही रहें, आप Hindi में स्विच ना करें। लेकिन अगर आपने Hindi में अभी तक तैयारी की है तो प्लीज़ English में स्विच ना करें, क्योंकि ये एग्ज़ाम के अंतिम समय की बात है। और प्लीज़ अंतिम समय में, अंतिम एक दिन, दो दिन, चार दिन पहले जो है वो आप सभी को अपना डिसीजन नहीं बदलना चाहिए। आपने जो, जो भी मीडियम से तैयारी की है उस मीडियम पे आप डटे रहें और और भगवान पे विश्वास रखिए, जो होगा अच्छा होगा। तो I hope कि इसके रिलेटेड कोई डाउट्स आपकी नहीं रहनी चाहिए। आप जिससे भी तैयारी किए हैं उसको आप, उस पर आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट रहना है। So thanks for watching the video and if you have any doubt you can ask in the comment box and please subscribe to the channel. Have an awesome day.